हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त राहुल, फिर से हाजिर हूँ इस नए टॉपिक के साथ हाँ तो अब तक हम जान चुके हैं ग्लास लैब और अवतर लेंस दुआरा अपवरतन के बारे में अब बारी आती है उत्तर लेंस दुआरा अपवरतन की आज की इस वीडियो में हम उत्तर लेंस दुआरा अपवरतन के बारे में जानेंगे और साथ ही एक एक एक्टिविटी भी करेंगे इस एक्टिविटी को करने के लिए हमें लगबग वही सारी चीज़े चाहिए जो पिछली अक्टिविटी को करने के लिए पड़ी दे बस फर्क स्रिफ लेंस का होगा पिछली अक्टिविटी में अवतल लेंस था इस अक्टिविटी में उत्तर लेंस है तो किस-किस चीज़ की अवशकता पड़ेगी हमें एक उत्तर लेंस जिसकी फोकस दूरी होगी 15 cm, एक स्क्रीन, एक मोमबत्ती और एक वाइट चार्ट की शीट याद है हमने अवतल दरपण द्वारा प्रतिविम को बनाने के अलग-अलग केसिस को देखा था यहाँ भी कुछ इस तरह से ही हम एक्टिविटी को करेंगे सबसे पहले हम शीट पर एक सीधी लाइन खीच देते हैं और इसके बीच में एक बिंदू अंकित कर देते हैं जिसे O का नाम देते हैं O के दोनों और 15 cm की दूरी पर F1 और F2 और 30 cm की दूरी पर 2 F1 और 2 F2 को अंकित कर देते हैं ये हमारे मुख्य बिंदू रहेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा लेंस हमेशा O पर रहेगा और लेंस की एक तरफ मुम्बत्ती रहती है और दूसरी तरफ स्क्रीन रहती है जैसा कि अवतल दरपन के केस में बिंब को 6 अलग-अलग स्थान पर रखा जाता था यहां भी 6 अलग-अलग केस बन सकते हैं पहला अनंत पर दूसरा 2 F1 से परे तीसरा 2 F1 पर चोथा 2 F1 और F1 के बीच पाचवा F1 पर और आखरी F1 और O के बीच पहला केस यदि मुम्बत्ती अनंद पर रखी हो तो मुम्बत्ती से आने वाला प्रकाश मुख्य अक्ष के समानांतर होगा और अब वर्तन के बाद प्रतिविम F2 पर बनता नजर आएगा प्रतिविम आकार में बहुत छोटा और साथ ही वास्तविक अवम उल्टा रहेगा केस 2 यदि मुम्बत्ती 2F1 से परे रखी हो तो अब वर्तन के बाद प्रतिविम F2 और 2F2 के बीच बनता नजर आएगा केस 3 यदि मुम्बत्ती को 2F1 पर रखा जाए तब प्रतिविम 2F2 पर मिलेगा लेकिन इसका साइज मुम्बत्ती के साइज के समान होगा साथ ही वास्तविक एवम उल्टा भी केस 4 यदि मुम्बत्ती को 2F1 और F1 के बीच रखा जाए तब प्रतिभिम हमें 2F2 से परे मिलेगा जिसका साइज मुम्बत्ती से बड़ा एवम वास्तविक और उल्टा रहेगा केस 5 यदि मुम्बत्ती को F1 और O के बीच रखा जाए तब प्रतिभिम कहीं अनंद पर बनता नजर आएगा जिसका साइज बहुत बड़ा एवम वास्तविक और उल्टा रहेगा केस 6 आखरी केस में यदि मुम्बत्ती को F1 और O के बीच रखा जाए तब प्रतिभिम स्क्रीन पर बनता नजर नहीं आएगा लेकिन ऐसा प्रतिथ होगा कि वो लेंस के आगे की और कहीं बन रहा हो साइज बड़ा रहेगा एवं प्रकर्ती आभासी और सीधी रहेगी ये रहा टेबल इस टेबल में उत्तर लेंस दुआरा बनाए प्रतिभिम की जगे आकार और प्रकर्ती को दर्शाया गया है जैसा कि उत्तर लेंस प्रकाश को कन्वर्ज करते हैं इसलिए उनका उप्योग मैगनिफाइंग लेंस और कैमरे के लेंस के तोर पर भी किया जाता है साथ ही एक नेत्र दोश को ठीक करने के लिए भी उप्योग किया जाता है जिसके बारे में हम अगले पार्ट में बढ़ेंगे अब तक हम दरपन और लेंस के बारे में काफी कुछ जान चुके हैं चलिए एक विभाजन टेबल बना कर सारे पॉइंच को याद रखने का प्रयास करते हैं नमबर एक दरपन के केस में एक काच के टुकडे को पॉलिश कर दरपन बनाये जाता है और यहां कोई भी पारदर्शी काच का टुकडा यदिवे गोलिया है तो लेंस कहलाता है नमबर दो दरपन हमेशा प्रकाश को परावर्तित करते हैं वहीं लेंस अपवर्तित करते हैं नमबर तीन, दरपन समतल या गोलिय हो सकते हैं, जबकि लेंस में दो प्रिष्ट होते हैं, जिसमें से कम से कम एक अंदर या बाहर की ओर मुड़ा होता है, आसान भाशा में हम इसको इस तरह भी समझ सकते हैं, कि लेंस कभी भी समतल नहीं हो सकते हैं, जबकि दरपन समतल हो सक होती है जबकि लेंस के दो फोकल बिंदू और दो अपवर्तक सतय होती है हाँ तो दोस्तों यह तो बात हुई अपवर्तन की अगली वीडियो में लेंस से जुड़े लेंस सूत्र के बारे में जानेगे तब तक अपना ख्याल रखिए और इसी तरह से हमारी और वीडियो प्रेक्टेरी ये टेक्या